General expression for Maxwell thermodynamical relation. तो जो जनरल एक्सप्रेशन होता है मैक्सवेल के thermodynamical relation का, वो होता है partial differentiation of T with respect to x at constant y, partial differentiation of S with respect to y at constant x minus partial differentiation of S with respect to x at constant y into partial differentiation of T with respect to y at constant x is equal to partial differentiation of P with respect to x at constant y into partial differentiation of V with respect to y at constant x minus partial differentiation of V with respect to x at constant y into partial differentiation of P with respect to y at constant x. तो यहाँ पर ये जो एक्सप्रेशन होता है इसको हम लोग बोलते हैं general expression for Maxwell thermodynamical relation. इसे अभी हम लोग ड्राइव करने वाले, इसको अभी हम लोग ऑब्टेन करने वाले, या फिर हम लोग बोल सकते हैं ये वाला जो एक्सप्रेशन होता है वो जनरल फॉर्म होता है मैक्सवेल के thermodynamical relation का। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग कंसिडर करें by first law of thermodynamics, amount of heat energy given to the thermodynamic system is equal to change in internal energy plus work done by this thermodynamic system. तो यहाँ पर ये जो डेल्टा क्यू होगा वो बराबर में होगा टी इंटू डी एस के, और ये जो डी यू होगा वो एज it is, ये डेल्टा डब्ल्यू के जगह हमें मिल जाएगा पी इंटू डी वी। तो यहाँ पर ये डेल्टा डब्ल्यू के जगह हमें पी इंटू डी वी कैसा मिल रहा है और ये डेल्टा क्यू कैसा बराबर में होगा टी इंटू डी एस के। तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये है थर्मोडायनेमिक सिस्टम। ये थर्मोडायनेमिक सिस्टम को हमने डेल्टा क्यू हीट प्रोवाइड किया, जिसके वजह से इसकी इंटरनल एनर्जी में चेंज होता है डी यू, और ये जो थर्मोडायनेमिक सिस्टम है हमें काम करके देता है, जिसको हमने कंसिडर किया डेल्टा डब्ल्यू। तो हम लोग बोल सकते हैं जो डेल्टा डब्ल्यू जो वर्क डन होगा बराबर में होगा पी इंटू डी वी के। तो delta W work done, work done ये किस तरीके से बराबर में होता है पी इंटू डी वी के, इसके बारे में हमने बहुत बार डिस्कस किया जब हम लोग वर्क डन को कंप्यूट कर रहे थे अलग अलग थर्मोडायनेमिक प्रोसेसेस में, जैसे work done in thermo, work done in isothermal process, work done in adiabatic process. तो जब हम लोग वो कॉन्सेप्ट से डील कर रहे थे तभी हमने डिस्कस किया था जो डेल्टा डब्ल्यू होता है वो बराबर में होता है पी इंटू डी वी के। सिमिलरली अगर ये थर्मोडायनेमिक सिस्टम अगर टी टेम्परेचर में होता है और एंट्रोपी में चेंज अगर डी एस होता है डेल्टा क्यू हीट प्रोवाइड करने की वजह से, तो हम लोग बोल सकते हैं delta Q divided by T ये बराबर में होगा डी एस के। इस अगर ये टी को अगर हम लोग डी एस के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हम लोग बोलेंगे delta Q is equal to T into D S. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जो डेल्टा डब्ल्यू है वो बराबर में पी डी वी के और जो डेल्टा क्यू है वो बराबर में टी डी एस के। तो ये डेल्टा क्यू के जगह हम लोग पुट कर देंगे टी डी एस और ये डेल्टा डब्ल्यू के जगह हमने कंसिडर किया पी इंटू डी वी। यहाँ पर इसको अगर हम लोग अरेंज करके लिखे तो हम लोग लिख सकते हैं D U is equal to T into D S minus P into D V. अभी मान लेते हैं एक वेरिएबल है जो कि फंक्शन है एक्स और वाई का, और जो एक्स और जो वाई है वो दोनों एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है। तो हम लोग कुछ इस तर, इस तरीके से लिख सकते हैं यू, हमने जो वेरिएबल कंसिडर किया है वो है यू, और ये जो यू है वो फंक्शन है एक्स और वाई का, और जो एक्स और जो वाई है दोनों एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है। तो हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं यू और यहाँ पर यू, यू और यहाँ पर ये एक्स और वाई। सिमिलरली मान लेते हैं एक वेरिएबल है जो कि है वी, और ये जो we variable है वो फंक्शन है एक्स और वाई का, और जो एक्स और जो वाई है वो दोनों एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है।
सिमिलरली एक और एक वेरिएबल है जो कि एस और ये जो एस है वो फ़ंक्शन है एक्स और वाई का, और जो एक्स और जो वाई है वो दोनों एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया था वेरिएबल है यू, ये वाला हमने कंसिडर किया था एक वेरिएबल है यू जो कि फंक्शन है एक्स और वाई का, और जो एक्स और जो वाई है दोनों एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है। तो हम लोग लिख सकते हैं d u is equal to partial differentiation of u with respect to x at constant y into d x plus partial differentiation of u with respect to y at constant x into d y. इसके बारे में हमने डिस्कस किया है जब हम लोग मैक्सवेल के इनिशियली thermodynamical relation ऑब्टेन कर रहे थे, जब हमने मैक्सवेल का फर्स्ट thermodynamical relation ऑब्टेन किया था, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, अब तक के जितने भी हमने मैक्सवेल के thermodynamical relation डिस्क्राइब करे सब में हमने बात किया ये वाले कॉन्सेप्ट के बारे में। सिमिलरली जैसे कि हमने डिस्कस किया था एक फंक्शन, जैसे कि हमने डिस्कस किया था v, ये वेरिएबल है फंक्शन, ये एक वेरिएबल है और ये फंक्शन है एक्स और वाई का, और जो एक्स और वाई है दोनों एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है। तो हम लोग लिख सकते हैं d v is equal to partial differentiation of v with respect to x at constant y into d x plus partial differentiation of v with respect to y at constant x into d y. Similarly यहाँ पर ये एस के लिए हम लोग लिख सकते हैं d s is equal to partial differentiation of s with respect to x at constant y into d x plus partial differentiation of s with respect to y at constant x into d y. यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हम लोग एक्स का डिफ्रेंसिएशन परफॉर्म करेंगे वाई कांस्टेंट होगा, जब वाई का डिफ्रेंसिएशन परफॉर्म करेंगे एक्स कांस्टेंट होगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो डी यू है, यहाँ पर ये डी यू के जगह हम लोग पुट कर देंगे ये पूरा रिलेशन, यहाँ पर ये जो डी एस है इसके जगह हम लोग पुट कर देंगे ये पूरा पूरा रिलेशन, यहाँ पर ये जो डी वी है इसके जगह हम लोग पुट कर देंगे ये पूरा रिलेशन। तो डी यू के जगह हमें क्या पुट करना है, डी यू के जगह हमें पुट करना है ये पूरा रिलेशन। तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of u with respect to x at constant y into d x plus partial differentiation of u with respect to y at constant x into d y is equal to, यहाँ पर ये वाला जो टी है, ये वाला जो टी है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। सिमिलरली यहाँ पर ये जो डी एस है वो यहाँ पर अपियर कर रहा है और जो डी एस है वो इसके बराबर में, तो डी एस के जगह हम लोग पुट कर देंगे partial differentiation of s with respect to x at constant y into d x plus partial differentiation of s with respect to y at constant x into d y. यहाँ पर ये जो माइनस पी है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया और यहाँ पर ये जो डी वी है, डी वी के जगह हमें क्या पुट करना है, ये पूरा पूरा रिलेशन। तो यहाँ पर डी वी के जगह हम लोग पुट कर देंगे partial differentiation of v with respect to x at constant y into d x plus partial differentiation of v with respect to y at constant x into d y. अभी ये वाला जो पूरा जो टर्म होगा वो एज it is होगा, यहाँ पर हमने इक्वल टू की साइन कंसिडर करी। यहाँ पर इसके बाद अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर ये टी और ये partial differentiation of s with respect to x at constant y into d x और यहाँ से माइनस पी और ये partial differentiation of v with respect to x at constant y into d x, ये दोनों को हम लोग साइमल्टेनियसली कंसिडर करेंगे और जो डी एक्स होगा उसको हम लोग कॉमन आउट कर लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग देखें, अगर वैसा करें तो हमें मिल जाएगा t partial differentiation of s with respect to x at constant y minus p partial differentiation of v with respect to x at constant y और डी एक्स को हमने कॉमन आउट कर लिया। सिमिलरली यहाँ पर हमें मिलेंगी प्लस साइन।
अभी इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये टी और यहाँ पर ये वाला जो टर्म है उसको हम लोग कंसिडर करेंगे, और फिर उसके बाद ये पी और यहाँ पर ये वाला जो टर्म है डी वाई वाला टर्म उसको हम लोग कंसिडर करेंगे, और जो डी वाई होगा उसको हम लोग कॉमन आउट कर लेंगे। तो मिल जाए T partial differentiation of S with respect to y at constant x minus P partial differentiation of v with respect to y at constant x और डी वाई को हमने कॉमन आउट कर लिया। अभी इसके आगे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें partial differentiation of u with respect to x at constant y, ये वाला जो टर्म होगा वो किसके बराबर में होगा, ये वाला जो टर्म होगा वो बराबर में होगा पूरे ये वाले टर्म के। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाला जो टर्म है जो कि हमें कर्सर की टिप इंडिकेट कर रही है, ये बराबर में पूरा ये वाले टर्म के। तो हम लोग लिखेंगे partial differentiation of u with respect to x at constant y is equal to, just wait for a second, just wait for a second. हाँ, यहाँ पर अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये वाला जो टर्म है partial differentiation of u with respect to x at constant y into d x, यहाँ पर ये वाला जो टर्म है वो एग्जैक्टली बराबर में ये वाले टर्म के, यहाँ पर ये वाला जो टर्म है इसके बराबर में, क्योंकि अगर हम लोग देखें यहाँ पर डी एक्स है और यहाँ पर भी डी एक्स अपीयर कर रहा है, not with this term, sorry for that. Actually ये वाला जो टर्म है partial differentiation of u with respect to x at constant y into d x, ये बराबर में ये वाले पूरे टर्म के, क्योंकि यहाँ पर डी एक्स अपीयर कर रहा है। तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of u with respect to x at constant y is equal to, यहाँ पर हमने कंसिडर किया T partial differentiation of S with respect to x at constant y minus P partial differentiation of v with respect to x at constant y. Similarly यहाँ पर ये वाला जो टर्म है वो बराबर में ये वाले पूरे टर्म के, तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of u with respect to y at constant x is equal to T, ये वाला पूरा टर्म कंसिडर करेंगे partial differentiation of S with respect to y at constant x minus P into partial differentiation of v with respect to y at constant x. अभी हमें क्या कंसिडर करना है, अभी हमें कंसिडर करना है मिक्स पार्शियल डेरिवेटिव। हमें पता है मिक्स पार्शियल डेरिवेटिव में हमने डिस्कस किया इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो है। अगर कोई भी फंक्शन का अगर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव अगर कंटिन्यूज होता है तो उसका जो मिक्स पार्शियल डेरिवेटिव होता है वो आइडेंटिकल होता है और उसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिखते हैं, partial differentiation of u with respect to y at constant x, इसका रेट ऑफ चेंज एक्स के रेस्पेक्ट में is equal to partial differentiation of u with respect to x at constant y, इसका रेट ऑफ चेंज वाई के रेस्पेक्ट में। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाला टर्म, ये वाला टर्म यहाँ पर अपीयर कर रहा है और ये वाला टर्म इसके बराबर में, इसका मतलब ये वाले टर्म की जगह हम लोग पुट कर देंगे पूरा ये वाला टर्म। सिमिलरली यहाँ पर ये वाला जो टर्म है वो यहाँ पर अपीयर कर रहा है और ये वाला जो टर्म है वो बराबर में इसके, तो ये वाले टर्म की जगह हम लोग पुट कर देंगे ये पूरा रिलेशन। तो यहाँ पर ये जो हम ये जो टर्म है उसको हमने एज it is consider किया दो डिवाइडेड बाय दो एक्स। इसके जगह हमें क्या पुट करना है, इसके जगह हमें पुट करना है पूरा ये वाला टर्म। तो हमें मिल जाएगा टी पार्शियल, यहाँ पर हमने कंसिडर किया T partial differentiation of S with respect to y at constant x minus P into partial differentiation of v with respect to y at constant x bracket close is equal to, यहाँ पर ये दो डिवाइडेड बाय दो वाई ये एज it is हमने कंसिडर किया और यहाँ पर ये वाला जो टर्म है, यहाँ पर ये वाला जो टर्म है वो यहाँ पर अपीयर कर रहा है और ये वाला जो पूरा जो टर्म है इसके बराबर में, तो इसका मतलब यहाँ पर इसके जगह हम लोग पुट कर देंगे ये, तो हमें मिल जाएगा T partial differentiation of S with respect to x at constant y minus P into partial differentiation of V with respect to x at constant y. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग डिफरेंस, अभी हम लोग पार्शियल डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे। पार्शियल डिफरेंशिएशन कैसा परफॉर्म करेंगे? सबसे पहला ये वाला जो टर्म है, ये वाला टर्म है, इसको हम लोग कांस्टेंट कंसिडर करेंगे। टी का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, फिर टी को कांस्टेंट कंसिडर करेंगे और ये वाले टर्म का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में। सिमिलरली उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद ये जो, ये वाला जो टर्म है जो कि कर्सर की टिप इंडिकेट कर रही है, इसको हम लोग कांस्टेंट कंसीडर करेंगे और पी का डिफरेंशिएशन कंसीडर करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में। फिर पी को कांस्टेंट कंसीडर करेंगे और ये वाले टर्म का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें ये वाला जो टर्म है इसे हमें कांस्टेंट रखना है, तो इसको हमने यहाँ पर कांस्टेंट रखा, partial differentiation of S with respect to y at constant x. अभी हमें क्या करना है, टी का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करना है एक्स के रेस्पेक्ट में, तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of t with respect to x at constant y plus sign. अभी ये जो टी है उसको हम लोग कांस्टेंट कंसीडर करेंगे, तो टी को हमने कांस्टेंट कंसीडर किया। अभी ये वाले टर्म का डिफरेंशिएशन एक्स के रेस्पेक्ट में, तो हमें मिल जाएगा दो स्क्वायर एस डिवाइडेड बाय दो एक्स इंटू दो वाई। फिर माइनस साइन, ये वाली जो माइनस साइन है इसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। अभी ये वाला जो टर्म है partial differentiation of v with respect to y at constant x, इसे हमें कांस्टेंट कंसिडर करना है। फिर उसके बाद पी का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ पर हमने पी का डिफरेंशिएशन परफॉर्म किया एक्स के रेस्पेक्ट में, partial differentiation of p with respect to x at constant y. अभी जो माइनस पी है उसको हम लोग कांस्टेंट कंसिडर करेंगे। अभी ये वाला जो टर्म है इसका हम लोग डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, तो हमें मिल जाएगा दो स्क्वायर we divided by दो एक्स इंटू दो वाई। यहाँ पर ये वाली जो इक्वल टू की जो साइन है उसको हमने एज it is consider किया। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये वाला जो टर्म है इसको हम लोग कांस्टेंट कंसिडर करेंगे जो कि कर्सर की टिप इंडिकेट कर रही है, तो उसको हमने यहाँ पर कांस्टेंट कंसिडर किया, partial differentiation of S with respect to x at constant y. T का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे वाई के रेस्पेक्ट में, तो partial differentiation of t with respect to y at constant x. अब ये जो टी है उसको हमें कांस्टेंट रखना है, तो टी को हमने यहाँ पर कांस्टेंट रखा। ये वाले टर्म का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे वाई के रेस्पेक्ट में, तो हमें मिल जाएगा दो स्क्वायर एस डिवाइडेड बाय दो वाई इंटू दो एक्स। यहाँ पर हमने कंसीडर किया, ये वाली जो माइनस साइन है उसको हमने यहाँ पर कंसीडर किया। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये वाला जो टर्म है उसको हम लोग कांस्टेंट रखेंगे, तो हमने रखा partial differentiation of v with respect to x at constant y, ये टर्म को हमने कांस्टेंट रखा। पी का डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे वाई के रेस्पेक्ट में, तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of p with respect to y at constant x. अभी क्या करेंगे हम लोग पी को कांस्टेंट करेंगे, तो यहाँ पर हमने पी को कांस्टेंट करा, ये वाले टर्म का डिफरेंशिएशन वाई के रेस्पेक्ट में, तो हमें मिल जाएगा दो स्क्वायर we divided by दो वाई इंटू दो जेड। अभी अगर हम लोग देखें इसके आगे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर ये वाला जो टर्म होगा ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से ये वाला जो टर्म होगा ये कैंसिल हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ से ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा। तो अगर ये वाला टर्म और अगर ये वाला टर्म इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड से अगर कैंसिल हो जाता है तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा partial differentiation of S with respect to y at constant x, partial differentiation of t with respect to x at constant y, minus sign, ये वाला टर्म तो कैंसिल हो गया, हमें मिलेगा ये वाला term partial differentiation of v with respect to y at constant x into partial differentiation of p with respect to x at constant y. ये जो इक्वल टू की जो साइन होगी वो एज इट इज़। अभी यहाँ से ये वाला टर्म और ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा तो हमें क्या मिलेगा, हमें ये वाला टर्म मिलेगा, दोनों ये दोनों मिलेगा जो कि कर्सर की टिप इंडिकेट कर रही है, और ये दोनों मिलेगा, तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of S with respect to x at constant y into partial differentiation of t with respect to y at constant x minus sign partial differentiation of v with respect to x at constant y partial differentiation of p with respect to y at constant x. अभी इसके बाद क्या होगा, यहाँ पर ये वाला जो टर्म पूरा जो दिखाई दे रहा है, ये वाला जो टर्म होगा वो इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड पर चले जाएगा और ये वाला टर्म पूरा नेगेटिव में हो जाएगा, और यहाँ पर ये वाला जो टर्म होगा इक्वल टू के राइट हैंड साइड पर चले जाएगा और ये वाला जो टर्म होगा पॉजिटिव में रहेगा। तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of S with respect to y. सबसे पहले अगर हम लोग देखें ये वाला टर्म इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड पर चले जाएगा तो हमें मिल जाएगा minus partial differentiation of S with respect to x at constant y into partial differentiation of t with respect to y at constant x. और यहाँ पर ये वाला जो टर्म होगा वो as it is, equal to की साइन एज इट इज़, ये वाला टर्म इक्वल टू के राइट हैंड साइड चल देगा, partial differentiation of v with respect to at constant x into partial differentiation of p with respect to x at constant y. यहाँ पर ये वाली जो माइनस साइन है उसको हमने एज इट इज़ कंसिडर किया और यहाँ पर ये वाला जो टर्म होगा वो as it is. Partial differentiation of v with respect to x at constant y into partial differentiation of p with respect to y at constant x. इसी को ही हम लोग बोलते हैं general expression for Maxwell thermodynamical relation.